कैसे हो आप सब? आशा करता हूँ आप सब बढ़िया ही होंगे। मैं doctor Amandeep Singh mastermind tribe की तरफ से Dimag Khol यूट्यूब चैनल के ऊपर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। जय प्रकृति, जय भारत। आज का Mind science का यानी कि मनोविज्ञान का जो हमारा टॉपिक है वो है remedy of several problems self image. कई परेशानियों की एक ही दवाई आंतरिक छवि। इससे पहले कि हम जानें कि जो SelfImage क्या होती है, आंतरिक छवि क्या होती है, अगर आपको नहीं पता तो मैं बताना चाहता हूं कि ये मास्टरमाइंड ट्राइब एक मूवमेंट है जिस मूवमेंट के ज़रिए हम घर घर तक इस ज्ञान को यानी इस मनोविज्ञान को पहुंचाना चाहते हैं ताकि लोग अपने जीवन के स्वामी बन सकें, अपने जीवन की वो बागडोर अपने हाथों में ले सकें और जो भी उनके घरों में तन के इश्यूज़ हैं यानी किसी प्रकार की शारीरिक बीमारियां हैं, मन के इश्यूज़ हैं, वो चाहे मानसिक बीमारियां हो, स्ट्रेस हो, डिप्रेशन हो, एंग्जाइटी हो या फिर वो कोई आदत हो, और धन के इश्यूज़ जिस वजह से घर में धन नहीं आ रहा है और घर में प्रगति नहीं हो रही है, उन इश्यूज़ को इस मनोविज्ञान को जानने के बाद, टेक्निक्स को जानने के बाद वो डील भी कर पाएँ और इन इश्यूज़ को, इन परेशानियों को अपने जीवन में से ख़त्म भी कर पाएँ। उसके बाद हम सब ने फिर जुड़कर करना क्या है, हम सबका सिर्फ एक ही कार्य है कि अपने अपने काम करते हुए हम हमने प्रकृति की तरफ यानी नेचर को प्रिजर्व करने के लिए, नेचर को कंजर्व करने के लिए हमने वृक्ष लगाने हैं, लोगों में अवेयरनेस पहुंचानी है और जो पक्षी हमने बचाने हैं उसमें कोई हमें बहुत ज़्यादा माइकी योगदान नहीं चाहिए, बस आपका जो मॉरल सपोर्ट है वही हमारे लिए बहुत बड़ा है। तो चलिए आज की जो मन की भाषा है यानी जो मन का विज्ञान हम लोगों को सिखा रहे हैं, आप लोगों को सिखा रहे हैं, उसमें जो आज का टॉपिक है कि remedy of several problems self image, इसको डिस्कस करते हैं। क्या आपने कभी ऑब्जर्व किया है कि कुछ लोग हमेशा ही डरे डरे रहते हैं? समटाइम्स पीपल बिहेव नॉर्मली। कुछ लोग हैं वो नॉर्मली बिल्कुल अच्छा बिहेव करते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होती, लेकिन जैसे ही कोई छोटी सी जो सिचुएशन है ख़राब होती है तो कभी-कभी वो बिल्कुल ही गुस्से से लाल पीले हो जाते हैं, बहुत ही ज़्यादा वो गुस्सा करते हैं। जैसे कि अगर उन्हें कोई हॉर्न की आवाज़ सुनाई दे तो वो एकदम से बैठे-बैठे गुस्सा हो जाते हैं। कोई उनको थोड़ा सा उनकी आंखों में आंखें डालकर देख ले तो भी उनको कई बार ऐसे ही गुस्सा आ जाता है बिना किसी मतलब के। कभी उनकी गाड़ी के पास आकर कोई खड़ा ही हो जाए तो उन्हें लगता है कि जैसे ये गाड़ी को ख़राब कर देगा, तो वो अगर शादी में या किसी पार्टी में भी इंजॉय कर रहे हैं तो वो पैनिक हो जाएंगे। इसी प्रकार से अगर हमारे बच्चों से एक छोटा सा गिलास भी टूट जाए तो हम उसका बहुत ज़्यादा गुस्सा करते हैं, शायद इतना गुस्सा करने की ज़रूरत होती नहीं है।
कुछ लोग वैसे तो नॉर्मल होते हैं पर किसी खास काम या किसी खास मौके पर वो नर्वस हो जाते हैं। जैसे अभी हमने पहले देखा कि लोग पैनिक हो जाते हैं, तो कुछ लोग नर्वस भी हो जाते हैं। जैसे कि कभी-कभी उन्होंने अगर किसी अनजान व्यक्ति को मिलना होता है तो बिल्कुल बिल्कुल ही वो नर्वस हो जाते हैं, उनके पसीने छूटने लगते हैं। जब कभी किसी को कुछ चार इंसानों के आगे, चार पांच इंसानों के आगे बोलना पड़ जाता है या छोटी सी जो घरेलू मीटिंग होती है उसमें भी एड्रेस करना पड़ जाता है तो उनके पसीने छूट जाते हैं। ऐसे जब बच्चे बहुत सी अच्छी तैयारी करते हैं वो एग्ज़ाम्स की, लेकिन जैसे एग्ज़ाम्स आते हैं और एग्ज़ाम में जाकर वो बहुत सी चीज़ें भूल जाते हैं। कहने का भाव कि कुछ स्टूडेंट्स जो होते हैं forget some important info during the exams. तो ऐसा क्यों होता है कि इतनी प्रेपरेशन के बाद भी वो भूल जाते हैं, लोग लोगों के सामने बात नहीं कर पाते और अनजान लोगों से बात करने के वक्त वो बहुत ज़्यादा झिझकते हैं। So we have observed this We have observed these three situations where people either afraid from different challenging situations. तो ये तीन तरह की सिचुएशंस जो ज़्यादातर हम लोग फेस करते हैं या लोग फेस करते हैं कि वो डिफरेंट जब परेशानियां आती हैं, प्रॉब्लम्स आती हैं, चैलेंज आते हैं तो वो डर जाते हैं, या फिर lose their patience while confront situation, या फिर जब भी कोई नेगेटिव सिचुएशन आती है या कोई थोड़ी सी भी कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन आती है तो लोग अपना धैर्य खो देते हैं, got nervous at most of the occasions, और बहुत सी जो लाइफ के बहुत से मौके होते हैं वहां पर वो नर्वस ही रहते हैं। तो now the question arises that why it happens. तो सवाल ये पैदा होता है कि क्यों सब कुछ अच्छा होने के बावजूद ऐसे ही आसानी आसानी से लोग पैनिक हो जाते हैं और छोटी सी सिचुएशन को जब इंसान डील करते हैं तो वो बहुत ज़्यादा नर्वस हो जाते हैं, जिनसे उनकी भी कई बार बहुत फजीयत होती है। तो चलिए जानते हैं कि ऐसा क्यों होता है। So the answer is due to low self image. तो इसका उत्तर है कि उनकी जो आंतरिक छवि होती है, जो SelfImage क्या होती है, ये होती है इनर सेल्फ। जो एक तो वो बाहर अपने आप को दिखाते हैं कि मैं ये हूँ, मेरे ऐसे कपड़े हैं, ऐसी ऐसी मेरी जो है वो शान है, मेरी इतनी पढ़ाई है, लिखाई है, या ये है या वो है, ये उनकी बाहर की छवि होती है। एक उनकी अपनी छवि होती है जिसको हम मेंटल इमेज भी कहते हैं, SelfImage भी कहते हैं, इनर सेल्फ भी कहते हैं, इसको हम आत्मिक छवि भी कहते हैं, आंतरिक छवि भी हम इसको कह सकते हैं। वो होता है कि वो अपने आप को कैसे देखते हैं। एक है कि लोग आपको कैसे देखते हैं, वो लोगों के लिए है, लेकिन आप अपने आप को कैसे देखते हो ये आपके लिए है। वो होती है SelfImage और inner self. Let us understand what is this self image. तो थोड़ा सा इसको और जानते हैं कि ये SelfImage होती क्या है, ये आपकी अपनी नज़र में क्या वैल्यू है, यानी कि आप अपने आप को कैसे देखते हो, आपकी अपनी नज़र में क्या वैल्यू है। तो अगर आपकी वैल्यू आपकी नज़र में बहुत ज़्यादा है यानी बढ़िया है तो आपकी SelfImage भी बढ़िया होगी, और अगर आपकी वैल्यू अपनी ही नज़र में बहुत कम है तो आपकी SelfImage भी कम होगी। कोई फर्क नहीं पड़ता कि बाहर से लोग आपको कैसे देखते हैं, आपकी अपनी नज़र में अगर वैल्यू है तो आपकी SelfImage अप है, अगर आपकी अपनी नज़र में वैल्यू नहीं है तो इसका मतलब है कि आपकी SelfImage काफ़ी डाउन है।
So the reasons behind low self image are, तो जैसे कि मैंने पहले ही आपको बताया कि जो नर्वसनेस की सिचुएशन होती है, पैनिक होने की सिचुएशन होती है, एंग्जाइटी की सिचुएशन होती है, एंगर की सिचुएशन होती है, एग्जाम्स में परफॉर्म करने की सिचुएशन होती है, इन सभी के पीछे एक बहुत बड़ा कारण होता है अपनी SelfImage का। तो अब हम डिस्कस करते हैं कि SelfImage लो होने के कौन-कौन से कारण होते हैं। वैसे तो इनके बहुत कारण होते हैं, लेकिन फिर भी कुछ जो चुनिंदा कारण है वो मैं आपसे डिस्कस करना चाहूँगा कि रेगुलर डिस्प्यूट बिटवीन पेरेंट्स, जो हमारे घर में लड़ाई झगड़े, जब बच्चे छोटे होते हैं घर में लड़ाई झगड़े होते रहते हैं, एक दूसरे को हम गालियां निकालते रहते हैं, या कई बार हाथों पाई के ऊपर भी बात चली जाती है, और कुछ नहीं तो एक दूसरे की जो निंदा पीछे से चलती रहती है माँ बाप के दौरान या फिर जो बड़े हैं उनके दौरान, तो वो सभी चीज़ें जो है वो ऐसी जो सिचुएशन है यानी Low self image की सिचुएशन है जो बच्चों की बना देती है। दूसरा बड़ा कारण है चाइल्ड अब्यूज, कि अगर आपके या जिसके भी साथ जिसकी भी SelfImage लो है, चाइल्ड अब्यूज़ को उसने एक्सपीरियंस किया है बचपन में, यानी कोई प्रताड़ना उसे दी गई है, बहुत ज़्यादा उसे मारा पीटा गया है या फिर अमानवीय व्यवहार किया गया है, उसकी वजह से भी उसकी सेल्फ, वो चाहे बाहर, बाहर से चाहे वो एडवोकेट बन जाए, जज बन जाए, चाहे वो कोई, कोई भी डॉक्टर बन जाए, इंजीनियर बन जाए, लेकिन अगर ऐसा उसके साथ हुआ है तो उसकी जो इनर SelfImage है वो काफ़ी ज़्यादा डिसरप्ट रहती है, वो काफ़ी ज़्यादा लो रहती है। ऐसे अगला रीज़न है कि एक्सेस प्रेशर, जो हम बच्चों को बिना मतलब डांटते रहते हैं, फिटकारते रहते हैं, डराते रहते हैं, धमकाते रहते हैं, इसी वजह से उनकी जो SelfImage है वो काफ़ी ज़्यादा लो हो जाती है। या फिर हम कई बार बहुत से नेगेटिव एक्सपीरियंस अपनी लाइफ में कर लेते हैं, उन नेगेटिव एक्सपीरियंसेस की वजह से, नकारात्मक एक्सपीरियंसेस की वजह से, कुछ छोटे-छोटे फेलियर्स की वजह से हमारे मन में जो छवि बन जाती है कि हम कहाँ डेवलप हो सकते हैं, हम कहाँ ये कर, कर सकते हैं, तो वो नेगेटिव एक्सपीरियंसेस की वजह से भी हमारी SelfImage लो हो जाती है। तो लास्ट का जो इसका रीज़न है, बट नॉट द लीस्ट, बहुत से रीज़न है, लेकिन ये मैंने मेन मेन रीज़न जो है पॉइंट आउट किए हैं। एनी फिजिकल और मेंटल डिजीज़, यानी आपको अगर कोई भी फिजिकल डिजीज़, आपको लगातार बुखार आ रहा है या फिर लगातार टाइफाइड हो रहा है या कुछ भी लगातार आपको किसी ना किसी रूप में डिजीज़ आ रही है या कोई मेंटल डिजीज़ है, जैसे दिमाग में बातें घूमते रहना और अच्छे से डिसीजन ना ले पाना, रात को प्रॉपरली नींद ना आना और लोगों के साथ जब आपने बात करनी हो तो झिझकाहट महसूस करना, झिझक महसूस करना, तो ये सभी मेंटल रीजंस होते हैं। तो अगर ये लगातार चलते हैं तो आपका जो SelfImage है वो काफ़ी लो चला जाता है। Irrespective of the reasons of low self-image, today we come to know that how can we improve our self-image. यानी कि चाहे रीजंस कोई भी हो Low self image के, लेकिन आज हम ये जानेंगे कि SelfImage को हम इम्प्रूव कैसे कर सकते हैं, उसको हम बढ़िया कैसे बना सकते हैं।
तो good news is that we can improve our और our child self image with the help of mind language और Mind science टेक्निक्स। तो अच्छी खबर ये है, अच्छी सूचना ये है कि Mind Language यानी कि मन की भाषा या मन के विज्ञान के द्वारा जिसकी क्लासेस हम निरंतर हर मंडे को देते हैं, इसके ज़रिए हम अपनी या अपने बच्चों की जो SelfImage है, आंतरिक छवि है, उसको हम ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया तरीके से इंप्रूव कर सकते हैं। So let us discuss this beautiful technique. तो आइए इस ब्यूटीफुल टेक्निक को डिस्कस करते हैं कि ये कैसे संभव हो सकता है कि अगर हमारी Low self image है, हम बात बात के ऊपर रूठते हैं, बात बात पर हमारी आंखों में आंसू आते हैं, किसी से बात करने वक्त हम झिझक महसूस करते हैं, नर्वस हो जाते हैं, पढ़ लिख कर जाते हैं, बहुत मेहनत करके जाते हैं, लेकिन एग्जाम्स में जाकर हम काफ़ी चीज़ें भूल जाते हैं और अगर कोई चैलेंजिंग सिचुएशन आ जाती है तो हमारे होंठ कांपने लगते हैं, पाँव में कंपकपी होने लगती है और पेट में गुड़गुड़ाहट होने लगती है और जो सर है वो चकराने लगता है, एंग्जाइटी सी फील होने लगती है, कई सिचुएशंस में गुस्सा फील होने लगता है। ये सभी रीज़न होते हैं Low self image के। तो चलिए अब एक ब्यूटीफुल टेक्निक के ज़रिए हम डिस्कस करते हैं कि कैसे SelfImage को इम्प्रूव करना है। तो मान लीजिए कि ये आप हैं और आप आराम से मान मानना क्या है, आप समझिए कि आप ही हैं और आपने अपनी SelfImage को इम्प्रूव करना है। तो आप जाकर वहाँ पर एक चेयर के ऊपर आराम से बैठ जाइए और दो तीन गहरे गहरे सांस लेने के बाद, दो तीन गहरे गहरे सांस लेने के बाद आप अपनी आंखों को बंद कर लीजिए, सांसों की गति को सामान्य कर लीजिए, सांसों की गति को सामान्य कर लीजिए और महसूस कीजिए कि आपके इर्द गिर्द एक बबल क्रिएट हो गया है, एक बुलबुला सा क्रिएट हो चुका है, एक गुब्बारा सा क्रिएट हो चुका है। आप चेयर के ऊपर बैठ चुके हैं। दो तीन गहरी सांसें लेने के बाद आपने आराम से अपनी आंखें बंद कर ली हैं और आंखें बंद करने के बाद आप महसूस कीजिए कि आपके इर्द गिर्द एक बबल सा, एक गुब्बारा सा बन चुका है और महसूस कीजिए कि ये गुब्बारा आपके लिए बहुत कंफर्टेबल है, इसमें पर्याप्त हवा, पर्याप्त गर्मी, पर्याप्त ऑक्सीजन है। किसी प्रकार भी, किसी प्रकार की भी आपको कोई भी डिस्कम्फर्टनेस यानी कोई भी परेशानी इसमें नहीं होगी। आप बहुत ही आराम से चेयर पर बैठे इसके अंदर सांस ले रहे हो और बिल्कुल ही ट्रांसपेरेंट तरीके से आपके, आप इसके जो बाहर की तरफ वो देख पा रहे हो, लेकिन मन की आंखों से, आपकी आंखें बंद रहेंगी। तो महसूस कीजिए कि आप उस सिचुएशन को, जिस सिचुएशन में आप पैनिक हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ हम एक सिचुएशन लेते हैं। वो सिचुएशन है कि कई बार थोड़ा बहुत जो बच्चे हैं शोर मचाते हैं, हुड़दंग मचाते हैं, उस हुड़दंग को देखकर, उस बच्चों के शोर को देखकर कई जो बड़े लोग हैं वो परेशान हो जाते हैं और वो माथा पकड़कर बैठ जाते हैं।
तो महसूस कीजिए कि आपके सामने वो सिचुएशन पहुंच चुकी है और जिस सिचुएशन में आप पैनिक हो जाते हो, बच्चों की, बच्चों के शोर से, बच्चों की छोटी-छोटी गलतियों से आप पैनिक हो जाते हो, तो बच्चों ने, आप महसूस कीजिए कि बच्चों ने वही गलती या वही शोर मचाया और आप वहाँ पर अपने आप को अज्यूम कीजिए, अपने आप को अपने मन की आंख से देखिए कि आप वहाँ पर बैठे हो माथा पकड़कर बिल्कुल ही परेशानी में। लेकिन इस बार ये जो परेशानी है ये ज़्यादा देर नहीं रहेगी। तो जैसे ही आपने अपने आप को माथा पकड़े हुए देखा तभी महसूस कीजिए कि ऐसा कैसे हो सकता है, अपने आप को कहिए ऐसा कैसे हो सकता है। मेरी जो SelfImage है, जो आप अभी मेंटल पटल के ऊपर अपनी फ़ोटो देख रहे हो, ये आपकी SelfImage है, ये आपकी आंतरिक छवि है। तो आप महसूस कीजिए कि सिचुएशन शुरू हुई, बच्चों ने शोर मचाया और जैसे ही बच्चों ने शोर मचाया, मैं इस बार जो बिहेवियर है जो मेरा, वो पैनिक होने का बिहेवियर, नर्वस होने का बिहेवियर मैं ना अडॉप्ट करके, ना रिप्रेजेंट करके, एकदम से मैं एक बिहेवियर रिप्रेजेंट करता हूँ कि हुर्रा, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बच्चे वहाँ पर शोर मचा रहे हैं, लेकिन आप देखिए कि आपकी जो आंतरिक छवि है वो एकदम से ये कह रही है कि फिर क्या हुआ, बच्चे मेरे ही तो हैं, इसमें क्या दिक्कत वाली बात है। बच्चों ने खेल कूद करनी है, थोड़ा बहुत तो उन्होंने इधर उधर हुड़दंग तो मचाना ही है। अब जब हम भी बच्चे तो हम भी ऐसा ही करते थे। एकदम से विचार चेंज हुआ और आपकी आंतरिक छवि जो माथा पकड़कर बैठी थी वो एकदम से ठीक हो गई है और एकदम से वो मुस्कुराने लगी है। और आप देख रहे हो अपने मेंटल स्क्रीन के ऊपर, आपके मन की छवि के ऊपर कि आपकी जो आंतरिक छवि है वो सिचुएशन को देखकर उस सिचुएशन को ओवरकम कर चुकी है और उस सिचुएशन को वो डील करते हुए बहुत ही खुशी महसूस कर रही है। और जैसे जैसे उसकी मन की खुशी बढ़ रही है, वैसे वैसे एक विजेता का भाव, उस छवि का विजेता का भाव जो है बढ़ रहा है कि आज तो कमाल हो गया, आज बच्चों ने शोर मचाया और पैनिक होने की बजाय, नर्वस होने की बजाय इस छवि ने उस सिचुएशन को डील कर लिया और उसने ये सोच लिया कि बच्चे तो बचपन में शोर मचाते ही हैं, हमने भी मचाया है, बच्चों का तो ये काम ही है, तो इसमें इतना परेशान क्यों होना। और जैसे उसने ये सोचा तो एकदम से उसके चेहरे पर मुस्कुराहट आई। जैसे उसके चेहरे पर मुस्कुराहट आई तो वो जो आंतरिक छवि है वो अपने आप को विजेता महसूस करने लगी, वो अपने आप को विजेता महसूस करने लगी और एकदम से उसने अपने कामों की तरफ ध्यान दे दिया। उसका अब ध्यान ही नहीं है कि कोई क्या कर रहा है, वो अपने काम करने लगी है। उसको इस सिचुएशन, ये जो सिचुएशन है बच्चों का शोर मचाने की, ये उसके लिए न्यूट्रल हो चुकी है। जो आज तक वो हर, हर बार इस सिचुएशन में ट्रैप होती थी और गुस्सा करते थे, परेशान होते थे, नर्वस होते थे, पैनिक होते थे, लेकिन इस बार तो कमाल हो गया, सिचुएशन वही है। उन्होंने बस थोड़ा सा वहां पर बैठकर सोचा कि बच्चे तो ऐसा ही करते हैं, हम भी ऐसा ही करते थे। एकदम से उस छवि को एक क्लू मिल, मिल जाता है और वो सिचुएशन को डील कर लेती है। वो बिल्कुल ही उत्साहित, एक्साइटेड स्टेट में आ जाती है और जो भी उसने काम करना होता है वो काम करना शुरू कर देती है। तो SelfImage जो है, जो आपकी आंतरिक छवि है, उसको डील करना आ गया है कि सिचुएशन को कैसे डील करना है, उसको समझ में आ गया है कि जैसे अगर बाहर बारिश पड़ती है तो हम बारिश को नहीं रोक सकते, अगर बाहर बारिश पड़ रही है तो हम कभी भी बारिश को नहीं रोक सकते, बल्कि हम अपना छाता उठा लेते हैं कि हमने बारिश से बचना कैसे है। तो इसी प्रकार से आपकी जो आंतरिक छवि आप महसूस कीजिए कि उसको जो भी एक सिचुएशन लीजिए और उसको देखिए कि जो आपकी आंतरिक छवि है वो बहुत ही अच्छे तरीके से उसको डील कर रही है, और जो पैनिक होने वाली, गुस्से होने वाली, परेशान होने वाली जो बारिश के मात्र जैसे चीज़ थी, बारिश के जैसी जो चीज़ थी, उसको उसने अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस के साथ, अपने लॉजिक्स के साथ, तथ्यों के साथ जो एक छाता बनाया और वो उस बारिश से, उस परेशानी से बच चुकी है। तो आप महसूस कीजिए कि आप ऐसे गुब्बारे के अंदर बैठे हो, बबल के अंदर बैठे हो और आप अपनी आंतरिक छवि को देख रहे हो जो कि बहुत जो कि बहुत ही बढ़िया हो चुकी है, एक विजेता का भाव उसके अंदर पहुंच चुका है और उसने सिचुएशन को पूरी तरीके से डील कर लिया है और आज वो बहुत खुश है। तो आप महसूस कीजिए कि आप एकदम से गुब्बारे से बाहर आ जाते हो, गुब्बारे से, बबल से बाहर आकर आप चलने लगते हो अपनी आंतरिक छवि की तरफ। आप स्टेप उठा रहे हो, ये सब कुछ आपने अपने मेंटल स्क्रीन के ऊपर देखना है, अपने माइंड के स्क्रीन के ऊपर सब इमेजिन करना है, कुछ चलना नहीं है। लेकिन आप महसूस कीजिए कि आप चलने लगे हो अपनी आंतरिक छवि की तरफ और धीरे धीरे चल के आप अपनी आंतरिक छवि के पास जाते हो। आप उसे जैसे ही गले लगाते हो, जैसे उसको टच करते हो, गले लगाते हो, तो आंतरिक छवि, क्योंकि वो आपकी ही छवि है, आपका ही SelfImage है, वो ट्रांसफॉर्म होने के बाद आपके दिल में, दिमाग में उतर जाता है। देखिए इस पिक्चर को ध्यान से, वो जो ट्रांसफॉर्म्ड छवि है, वो जो बदलाव के बाद आपका SelfImage है जो उन सिचुएशंस को डील कर रहा है जिसको पहले आप डील नहीं कर पाते थे, तो जैसे आप बबल से निकलकर उस आंतरिक छवि को जाकर हाथ लगाते हो, मिलते हो, तो वो आपके दिल में उतर जाती है, वो आपके दिमाग में उतर जाती है। और ये पूरी शक्ति को आप अपने अंदर महसूस कीजिए बैठे बैठे, इस पूरी ट्रांसफॉर्मेशन को, इस पूरे बदलाव को, इस पूरी एनर्जी को अपने अंदर महसूस कीजिए कि आपकी जो ट्रांसफॉर्म्ड वाली हर सिचुएशन को डील कर सकने वाली जो आंतरिक छवि है वो आपके भीतर पहुंच चुकी है। तो देखिए, अभी मैं आपको स्टेप कहने लगा हूं कि ये कौन-कौन से स्टेप करने हैं हमने अपनी SelfImage को इम्प्रूव करने के। Sit on chair with your spine straight and shoulders up. रीढ़ की हड्डी को सीधा रखिए, शोल्डर्स को भी सीधा रखिए और चेयर के ऊपर बैठ जाइए। Imagine that you are in a comfortable bubble. आप इमेजिन कीजिए कि आप एक गुब्बारे, एक बबल के अंदर हो और वहाँ पर आपको कोई सांस की दिक्कत नहीं आ रही है, हवा उसके इर्द गिर्द आ जा रही है, बस वो एक बबल, प्रोटेक्टिव बबल जो है, गुब्बारा जो है वो आपके इर्द गिर्द बन चुका है। Visualize your image in any stuck state. महसूस कीजिए कि जिस सिचुएशन में भी सिचुएशन में भी हालात में आपको प्रॉब्लम महसूस होती है वो सिचुएशन आपके सामने आ चुकी है। जैसे हमने इस एग्जांपल में देखा कि अगर आपको प्रॉब्लम होती है, कुछ बच्चे अगर थोड़ा बहुत खेलते कूदते हैं, शोर मचाते हैं, तो आप बहुत ज़्यादा पैनिक कर जाते हो। ऐसी आप कोई भी सिचुएशन ले सकते हो, कोई भी सिचुएशन ले सकते हो। तो आप महसूस कीजिए, विजुलाइज कीजिए कि वो सिचुएशन आपके सामने आ चुकी है।
आपकी, आपके सामने आपकी SelfImage है और आपकी SelfImage के सामने वो सिचुएशन आ चुकी है। अब चौथे स्टेप में है imagine that your image is perfectly dealing situation. तो अब आप महसूस कीजिए कि वो सिचुएशन के साथ जो आपकी SelfImage है, आप ही की आंतरिक छवि है, वो बहुत ही अच्छे तरीके से, बहुत ही बढ़िया तरीके से डील कर रही है और इस बार इस सिचुएशन का, इस पर्टिकुलर जो हालात हैं, इसका आपकी आंतरिक छवि के ऊपर कोई भी फर्क नहीं पड़ता और आपकी छवि ज्यों की त्यों रहती है। स्टेप नंबर फाइव है name this image as other you and new you. तो ये जो छवि है आपकी, जिसको आप देख रहे हो, जिसने सिचुएशन को डील कर लिया है, इसको नाम दीजिए अदर यू का, या इसको दीजिए दूसरा आप या नया आप। तो आप कहिए ये जो आंतरिक छवि मुझे सामने दिख रही है, जिसने सिचुएशन को डील किया है, ये अदर यू है या न्यू यू है, यानी कि यानी कि ये अदर यू है या न्यू यू है, तो दूसरा आप है या नया आप है। तो इसको नाम दीजिए अदर यू या न्यू यू का। अब इसके बाद make this image bigger, brighter and bolder. Make this image bigger, brighter and bolder. इस इमेज को आप बिगर बनाइए, ब्राइटर बनाइए और बोल्डर बनाइए, यानी बड़ा बनाइए, चमकता हुआ बनाइए और बिल्कुल ही बड़ा, अपने से काफ़ी ज़्यादा बड़ा। देखिए कि आपके चेहरे के ऊपर बहुत ज़्यादा एक चमक है, एक बहुत ही आपका चेहरा बहुत बड़ा है और बिल्कुल ही गहराई से अपने चेहरे को देखिए और वो बिल्कुल ही निर्भय है, बिल्कुल ही बोल्ड है। Feel that your other you have full control on situation. महसूस कीजिए कि जो आपका अदर यू आपने अभी बनाया है, यानी कि आपकी जो SelfImage है जिसका नाम हमने दिया है अदर यू, वो जो है वो हर सिचुएशन को बहुत ही अच्छे तरीके से कंट्रोल करना सीख चुका है। Your new you can deal all aspects of life. तो महसूस कीजिए कि आपका जो न्यू यू है वो सभी सिचुएशन को ऐसे ही डील करने के योग्य हो चुका है। Feel that your other you is smiling and calling you. अब महसूस कीजिए कि जो आपका अदर यू है या जो आपका न्यू यू है, यानी कि जो आपकी आंतरिक छवि है, वो वो आपको बुला रही है और आपकी तरफ देखकर स्माइल कर रही है। वो विजेता बन चुकी है और वो आपकी तरफ देखकर स्माइल कर रही है और आपको बुला रही है। तो come out of bubble and go near other you. तो आप उस बबल से बाहर आइए और बिल्कुल उस अदर यू के पास पहुंच जाइए जो आपको बुला रहा है स्माइल करने के बाद। Embrace other you and feel that he enters in you. तो आप एम्ब्रेस कीजिए, इस इमेज में भी आप देख सकते हो कि आप एम्ब्रेस कीजिए, उसको आप गले से लगा लीजिए। जैसे आप उसको गले से लगाओगे तो महसूस कीजिए कि वो पूरी की पूरी एनर्जी आपके दिल में, आपके दिमाग में, आपके शरीर में उतर चुकी है। Congratulate, you developed a successful self image. तो अपने आप को बधाई दीजिए, कंग्रेचुलेट कीजिए, क्योंकि आपने एक बहुत ही अच्छी जो SelfImage है वो डेवलप कर ली है। तो दोस्तों इस छोटी सी टेक्निक से इसको करना है आपने, मात्र सोचना नहीं है। इसको जैसे जैसे आप करोगे, जिनकी SelfImage बहुत लो है वो दिन में तीन चार पांच बार भी कर सकते हैं। जिनकी SelfImage आपको लगता है कि थोड़ी बहुत लो है तो कम से कम दो बार इस टेक्निक को जरूर करना है और इससे आपका SelfImage बिल्कुल ही बेहतरीन तरीके से, माइंड की बहुत बढ़िया टेक्निक है, वो ट्रांसफॉर्म हो जाएगा।
For how many situations can I apply this technique? अब सवाल पैदा होता है कि इस टेक्निक को कौन कौन सी और कितनी सिचुएशंस में, इस टेक्निक को कौन कौन सी और कितनी सिचुएशंस में अप्लाई किया जा सकता है। तो मैं यहां पर कहूंगा as much as you can, as much as you can. जितनी भी सिचुएशंस हैं, चाहे वो पढ़ाई की हो, चाहे वो लोगों को डील करने की हो, गुस्से की हो, कोई आदत हो या कोई बिहेवियर हो, सभी सिचुएशंस में इस टेक्निक को लगाया जा सकता है। और इस टेक्निक को अपने जीवन में लगाइए, जीवन में आप सफल होइए, जीवन में आप आनंद प्राप्त कीजिए। Enjoy life with the grace of mother nature. तो माँ कुदरत की कृपा से आप अपने जीवन को एंजॉय कीजिए। तो दोस्तों अंत में जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि ये मास्टरमाइंड ट्राइब जो है ये एक मूवमेंट है, ये एक मिशन है। तो हमारा जो पर्पज़ क्या है कि जो स्ट्रेस के इश्यूज, डिप्रेशन के इश्यूज, एंग्जाइटी के इश्यूज, यानी मानसिक तनाव, मानसिक दबाव, गुस्सा, परेशानी, हमारी सेहत खराब, मानसिक सेहत खराब, आदतें, पढ़ाई, हमारे शरीर की दिक्कत, हमारे मन की दिक्कत, हमारे धन की दिक्कत, इन सभी दिक्कतों को डील करने के लिए जो हम Mind science या Mind Language की जो ये जो क्लासेस हैं, जो कि प्रैक्टिकल टेक्निक्स हैं, ये कोई थ्योरी के लेक्चर्स नहीं हैं, ये प्रैक्टिकल टेक्निक्स हैं कि अगर आपको, आप ये करने लगोगे, अगर आप ये कर लोगे तो 100% आपके जीवन में बदलाव आएगा और बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन जो है वो आपके जीवन में हो पाएगा। तो यही है दोस्तों जो मास्टरमाइंड ट्राइब का जो सोशल पर्पज़ है, जो कंबाइंड पर्पज़ है। तो इससे फिर हम सब ब-, मिलकर बनाएंगे मास्टरमाइंड ट्राइब। और मास्टरमाइंड ट्राइब बनने के बाद होगा क्या कि हम सब लोग जो हैं वो वृक्ष लगाएंगे, क्योंकि हमारा ये एक मुख्य मंतव्य है कि जून दो हज़ार जो इक्कीस है, जून दो हज़ार जो बाईस है, यानी कि तब आता है एनवायरनमेंट डे। तो उस एनवायरनमेंट डे के दिन अगर हम सभी अपने घरों को अच्छा करते हैं, तन के, मन के, धन के इश्यूज़ को सॉल्व करते हैं, तो हम इकट्ठे मिलकर अपनी अपनी जगह के ऊपर एक एक फैमिली जो एक एक वृक्ष का जो योगदान कर सकती है। और यही नहीं, हम बनाने जा रहे हैं मास्टरमाइंड ट्राइब की हेल्प से हम बनाने जा रहे हैं एक बहुत बड़ा वाइल्ड लाइफ हॉस्पिटल, जंगली जीवों का हॉस्पिटल, जो कि पक्षियों की सेवा करेगा, फ्री ऑफ कॉस्ट इनका इलाज करेगा और जंगली जीवों का इलाज करेगा, जिनके लिए कोई भी जो पर्याप्त हॉस्पिटल है जो पूरे, अ, जो स्टेट में, पंजाब स्टेट में और भारतवर्ष में इनकी बहुत ज़्यादा कमी है। तो ऐसा हम एक बहुत ही बढ़िया हॉस्पिटल बनाने जा रहे हैं जब मास्टरमाइंड ट्राइब हम बहुत बड़ा कर लेंगे। तो दोस्तों आपके जो गिफ्ट्स हैं वो हैं कि आप ये क्लास अटेंड कर रहे हो तो जिन्होंने तो पहले किया उनको पता है कि मास्टरमाइंड 5 AM ट्राइब एक ग्रुप है व्हाट्सएप का, इसको ज्वाइन कीजिए। ये फ्री ऑफ कॉस्ट ग्रुप है और इसमें हम रोज़ सुबह एक 5 बजे कहानी प-, कहानी आपको भेजते हैं जो कि बहुत ही रोचक और बहुत ही माइंड ट्रांसफॉर्मेशनल कहानी होती है, ताकि रोज़ का जो हम अपना दिन स्टार्ट करें एक अच्छे विचार के साथ स्टार्ट करें और अच्छे विचारों का संग्रह हमारे जीवन में बढ़ता चला जाए। Attend brain science class every Monday. हर मंडे को आप जैसे आज अटेंड कर रहे हो ऐसे आप हर मंडे को Brain Science जूम के लिंक के ऊपर अटेंड कर सकते हो।
Subscribe our YouTube channel Dimag Khol. तो एक छोटा सा कंट्रीब्यूशन आप ये कर सकते हो कि हमारा चैनल है Dimag Khol, जिसके ऊपर के ये सभी जो क्लासेस हैं उनका संग्रह हम डाल रहे हैं और बहुत सी पुरानी कहानियां हैं माइंड को बदलने वाली, मन के मन का बदलाव करने वाली, तो उन कहानियों को एंजॉय कीजिए और हमारे चैनल Dimag Khol को सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों अगर कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझसे इस नंबर के ऊपर कांटेक्ट कर सकते हो, या ये मेरा ईमेल आईडी है, इस पर भी अगर आपने ईमेल से कुछ पूछना है, लेकिन आपको व्हाट्सएप करके या फ़ोन करके ज़रूर बताना होगा कि आप क्या पूछना चाहते हो या क्या आपने पूछा है, तो उसका जवाब देने की हम जल्दी से जल्दी कोशिश करेंगे। तो अंत में यही कहूँगा कि आपने अपना कीमती समय बताया, आप मास्टरमाइंड ट्राइब का हिस्सा बनने के लिए यहाँ पर उपस्थित हुए हो, तो मैं आपका तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि कुदरत माँ की कृपा से, मदर नेचर की कृपा से आपका जो जीवन है खुशहाल बने, आपके जो तन के मन के धन के इश्यूज हैं सॉल्व हो और आप अपने घर को स्वर्ग बनाते हुए इस पूरे जो ये ब्रह्मांड है इसको स्वर्ग में परिवर्तित करें। जय प्रकृति, जय भारत।